रुपा बाजवादा नोवल साडी शौप दा दूसरे पाग दा चोथांग उसिन स्वेरे मै मीने दामरी सर्च होन तक दा सब्तो वद दाप मान सी रामचंद जदो दुकान ते पहुंचे आतो गर्मी नाल बिहाल होया पया सी उन्हें अपनिया मुच्छां फेर वदालियां सन उन्हें फैसला किता सी कि मुच्छां दे बगायरों बहुत हसोना लगदा सी मुच्छा नालों दा चेरा खुबसूरत दे निमर हो गया सी गर्मी नालों दी पोख जान दी रही सी, ते उस सर्दियां तो बाद होर कमजोर हो गया सी जद तो ने काम शुरू के तव बेचैनी मैसूस कर रहा सी दुपैर वेले महाजन गुसेच फंक कारे मारदा होया आया चंदर हाले तक वी कामते नहीं सी आया आज फेर एस दुकान चो हो की रहा है, कारोबार की एस तरहां चाल दा है कोई होर होंदा ता चंदर नू कतो दा नौकरी तो काड़ देंदा राम चंद दूंके अहा गया कि होने चंदर देकार जावे ते ओ जिस्वी हालत छोवे नू तूगे दुकान ते ले आवे राम चंद चुप्च पिता खड़ा सतकार नाल महाजंदी अंगलना सोन रे आसी अंदर रे अंदर वेस गालते दुखी ओर रे आसी कि एन्नी गर्मी चे उनू चंदर देकार पैदल जाना पैना है सोचन लगा उनू कोई बहाना बनाले ना चाईद है पर महाजंदा रवया देख़दे हुए उदी हिम्मत ना पै उकाली-काली पाडिया उत्रेया जेवी बार निकलेया उनू तिखी तो पदा सामना करना पैया उन्वो दिन चेते आया जदों पिछली बार चंदर देकार गया सी सोचन लगा जखबरे चंदर शिराबी ना होया हुए रामचंद नों गुसा आरेया सी महाजण भी के ना मोरक है उके में सोच साकदा के शिराबी हुए चंदर नों रामचंद तूके दुकान ते ले आ सकेगा पर उने महाजण नों इनकार नहीं सी कीता राम चंद जको तकी नाल अपणियां लतानू चंदर दे कारवल कडी स्ताल जा रहा सी सूरज ओदे सरते तापरेया सी ते पसीने नालो दा चेरा तार हो गया सी ओधी कमीज पेज गई सी ते ओधी चाती ते पिठनाल चेंबडी होई सी हलवाई दी दुकान दे पार फरश ते मक्हियां जमा हुईयां बैठीयां सन जदों चा दियां छोटियां छोटियां दुकाना दे कोल दी लंगया तो ते बढ़ दे स्टोबां तो उन्हों होरवी ज्यादा गर्मी मैसूस होई उत्तो उडच अपने पैर तूंदा गया उदा गला सुक गया सी उन्हों ता स्वेर वेले थकावट मैसूस होरे सी मकान मालक ने कुछ हफते पहलां कपड़े तो उन्दी को नवी मिशीन लियांदी सी ते सुधा रात बराते बड़े उत्शा नल कपड़े तो उन्दी रहन दी सी मशीन रोड़ा बहुत पहन दी सी इन नवी वदिया ते भेवाज मॉडल वड़े मशीन नहीं सी कई वारता रामचंद स्वेरे छे वजी ये दी अवाज नल उठ पैंदा सी आज वी ये हो होया जियों जियों तुर्दा होया गरीब ते गंदे लाक्यांच पहुंचदा गया ते यों ते दुकाना छोटियां मुख बजार दियां दुकाना नडों काट चमकीलियां हुंदियां गयां पर सारियां दुकाना ते बोड लगे सान रामचन्दियों सारे बोड उची उची पढ़ने शुरू करते जो जियो तुर्दा जान्दाते हो तो बोड पढ़दा होया शब्दानों समझन्दी कोशिश करता पपू आटो मोबाइल वर्क्स दीपक मेडिकल स्टोर दुर्गा इलेक्ट्रिकल्स चिल मिल और्केस्ट्रा रामचन्द हुन काफी तेजी नल पढ़ लेंदा सी ते हुनोंनू हरे कखर ते रुकणा ने सी पैंदा पिशले पांज मिन्या तो शबद जोडां ते जोर दिन्दा आ रेया सी ते मेनत नल पढ़ रेया सी उदे कमरेच ओधियां किताब बहां कॉपी ते डिक्शनरी या जवी मेज ते पैंजा सान तेना दी हालत गर्मिया नलोवी माड़ी दिखाई दन दे सी केमलिन रोयल ब्ल्यू दी शीशी टुट गई सी ते उदी थांते चल पाक पामानेंट ब्लैक दी शीशी आ गई सी ते साच्चा के पहले पहल उत्षातो बाद उदे पड़न दी रफ्तार कुझ कट गई सी पर उने ये कम पूरी तरह छड़ेया नहीं सी डिक्ष्णरी वेच उने अख़बार आखरकार एश शबद नाल शुरू होणवाले सारे अखर मुकाले सा एश कामचो नू आस नालो वाद समा लाग्या सी पूरे पंज मेने पर उने हारनी सी मननी जो तो उने आखरी शबद पड़े आता उने राहत भी मैसूस कीती थी खुशी भी एश शबद एज़ेओर एज़ेओर एज़ेड यू आरी सी एदा मतलब सी चमकीला नीला रंग जिमें के अस्मान चुनदा है फिर उने तेन देन दी चुटी की तीसी ते फिर बी अक्षरणू शुरू कार लियासी उने अपनी किताब दे लेख लगा तार पड़दा सी पर खतावली किताब कदे कदे ही पड़दा क्योंकि उन्हों एदी बहुती समई नीसी आओंदी उन्हें दो किताबां होर ख्रीद लिंगया सांते उनानु वी बक काईदगी नल पड़दा सी हालांके आजकल गर्मी कारणों दा दिमाग बुरी तरह नुचड़े अबया सी तो किस से भी गाल नू सही तरह नल नहीं सी सोच सक्दा सारा दिन महाजन दी बक बक सुनन तो बाद दुकान बंध होन मगरों किताबां पड़न दी उसकोल ताकती नहीं सी रहन दी उन्हें अजेता कपने कमरेनू स्वैदी भी नी सी किती पर उखोश सी थे उन्हें इक होर बोड पड़ेया महेश करियाना स्टोर आखरकारों ने कुछ ता किता ही है पिशले पांज मीन दौरान रामचन ने जेडियां दो नवियां किताबां खरीदियां सी उन्हें आच काफी रुज्जे आ रहे हैं एक दिन रेडियन्ट ऐसे जवेच पंड़जवार लाल नेरू पड़दे हुए इसलो इक वार फिर पुराणियां किताबां वाली दुकान ते गया कि उत्थो कुछ खरीद सके दुकान ते जड़ी किताब उन्हें सब तो पहला देखी उवी काफी चंगी लग दी सी उन्हें तुरंत ये नुखरीद दमान बढ़ा ले या ए डॉक्टर अजे राइदी ल इस किताब चेया गया सी पुराणी जी पुस्तक सी जिस बारे रामचंद नू लगदा सी के उस सस्ती मिल जाएगी इस किताब दा नाम सी हर मौकेली कुटेशना रामचंद सदै सोच दा सी के कुटेशना दा मतलब थोकदे कपड़े दियां के इमता मित्था नल जुड़े आ सी पर किताब दी जिल्त ते लिखिया गया सी, कुटेशन दा मतलब महान लोकां वल्लूं कैया हुईयां स्यानप वालियां गल्ला हुंदा सी, उन्वे दा मतलब नी सी पता, पर उन जानदा सी के स्यानप दाउनों लाब हुएगा पौस सारे वाक अंग्रेजी वर्न माला मुताबक वंडे हुई सान, किताब दे शुरूच ए अक्खर दे नाल शुरू हुँदे शब्दा नाल सबंधत वाक सान, इनाच एबिलिटी ते अडवर्सिटी बगारा शामल सान, इस किताब दे जेट तक तो शुरू हुण वाले बह हान व्यक्तियां दे कथन दर्ज किते गई सान, इना वाकानू पढ़के रामचंद दे अंदर रड़या मिलिया पर डूंगा पर बाप पैदा होया, कहिया दीता उनू समय नी सी आई, ते ओ इना नू बिना पड़े अंचाड़ गया, कदे-कदे तो पूरे दे पूरे विश जे मौका न मिलेता योगता किसे काम नहीं आउंदी, अबिलिटी, नेपोलियन, रामचंद ने उदासी नाल सोच दे होये, कि पता नी नेपोलियन कौन सी सोच या, कि उदी गलकिन नी साई सी, शैदो कोई विदेशी कभी होएगा, पर उदी गलकिन नी साई सी, जो दे मात पिता दी मौत ना होई होंदी, ता उस रामचंद ने वी अंग्रेजी दे स्कूल च पढ़ना सी, एस तरह उने अड्वरसिटी बारे वी इक वाग पढ़िया, ते डिक्शनरी च एदा अर्थ लब्बन दी कोशिश केती, एस शबदा आर्थ सी मंदे पाग, रामचंद ने ह तक डूंगे पाणियांचे रहन दंदा है, जट तक ओना विच तो बणा दे हत्थांचे नचोड़े होई वाल नहीं पह जान दे, ति अपने आप जा हो रहा लगी किसे काम दे नहीं रह जान दे, रामचंद ने अमरीका दे सिरले खेटले के सारे वाग छड़ दे, उन्हे बॉराइंग दे, सिरले, खेटले, सारे सियान पर बारे वाग पड़े, कारलाईल ना दे किसे बंदे ने क्या सी के करजा एक बेतला समंदर हुंदा है, उन्हों चेते आया कि जदो कदे भी कार्च पैसे दी कमी हुंदी तो उदा पिता उदी मानू क्या करदा सी, चिंदा ना कर, साड़े कुल जो को जया सी, उसे विच गुजारा करांगे, पर मैं किसे तो पैसे उदार नहीं लवांगा, जे तुसी एक बार उदार लेना शुरू कर लो तो उदा किती अंत नहीं हुंदा, ये इस नल जिंदगी नर्क बंड जान दिये, के गुकल ने भी पैसे उ पर तुसूद खोरां दिवास पै गया, जान जे तुस अपने दोस्तां वाकफ आए गया, रिष्टेदारां तुस पैसे उदार लेलाई, तो तेरे ते सदा एक खास किसम दा दबाब बढ़े आ रहेगा, फरवरी तक राम चंद, सी अक खर नल शुरू हुंदे, कुज शब शब्दानों चाड़ के डी नल शुरू हुंदे शब्दां तक पहुंच गया, वो हैरान सी के कैट्स, बिलियां बारे की क्या जा सकते है, पर इस सिरले खेट भी काफी सारी आस्यान पर बढ़ी हैं, गल्ना विद्वान नावलों लिखी हैं गया सारी, अप्रेल छे राम च साइंस फॉर चिल्डरन सी, इस बड़ी चोटी जी किताब सी थे बड़ी चमकीले काघजवानी सी, एस चरंगदार तस्वीरां थे खुबसूरत चित्तर बने सान, राम चान ने कीमत पुछिये थे कीमत एक सो पंजार उपए सी, उन्हें राश हो गया, इक किताब लिया पै इस किताब नों खरीद दे बिना वापस ने जा सके गा, दुज्याँ उन्हें दौ मेने पहलें कुटेशना वलhe किताब मुकाली सी, इसली उन्हें किताब खरीद ना वाजब सी, उन्हें किताब किताब खरीदली, इन्हीं दिल्चस्प टे खुश गवार सी, के रामचान दुकान जानली अपने आपनों बड़ी मुश्कल नाल त्यार करना पेंदा ते शाम नू आँदे सारी हो दा सब तो पहला विचार इस किताब नू पढ़न दा यांदा इस किताब करके तो हुन सुधा वल्वी बहुता त्याननी सी दिन दा इस किताब विच से तारयां ग्रेय मशीन नाप ओदिया इनसानी सरीर दिया अंदर ले अंगानिया तस्वीर असान एस किताब विच राम चंदे समझ ओन वाले शब्दांच गल्लां समझे यांगे यां बिजली के में बढ़न दिया है कारणियम ब्रिकां के में कम कर दिया है गर्म हवा वाले गुबारे असमान चिंदर तो नुश्कियों बढ़ दिया है एस दस्या गया सी के पैंगविन जड़ा के पंची सी जिस बारे राम चंद ने पहला कुछ भी सुने आजा देखिया नहीं सी तैरन लिके में लेरां दी वर्तों कर दिया है किताब एवी दस्या सी के हीरे चमक देखियों ह जाम चंद पढ़ के हरान हो गया कि मनुखी स्रीट छे सौ चाड़ी मास पेशिया हुनिया है इन्हों पढ़न तो मगरों जदो ने पहला वी पढ़ियां जा चुकी हैं पंज के ताब बांदे टेरते रख्या तो उदे मान अंदर के ताब बांदे माल खोन दा पहला एसास उदी नजर नौजवाना लई संसार दा संखेप इतिहास दे टिकी सी पर एदी के मत सौर पैसी जिस करके उन्हें सोच आ कि अगस्त मिने तो पहला नहीं खरीदी जा सकनी मानी मानों सोच रहा सी कि कोई होर इनू ना खरीद ला जाए उन जदो राम चंद पैदली चंदर द स्टोर जियों यों चंदर दे लाकेच पहुंचिया साइन बोड काफी दूरी खतम हो गए इना दी थांबास छोटे-छोटे मकान सान जिडे चौपडियां वांग लग दे सन बहुत माडियां छोटियां-छोटियां हनेरियां दुकाना सन ते जदों पिशली वारे थे आया सी ओधों भी एए लाका बहुत माड़ा दिखाई देंदा सी जदो रामचंद हनुमान मंदर को पहुंचिया तोने मैसूस किता जम्यों अनंत काल तो तुर्दा रहा हुए उगली दे अंदर नो मुड़या डिगूं-डिगूं कर दियां कंदा वाली इस लंबी गली इक पा पूर औरतां दे बच्चे उथे खड़े लडाई वेखरे सन इस कारण गली दा रस्ता बंद होया प्यास। इक औरत क्या रही सी तू की समय दियां ये तेरे बाप दी टूटी है सानू पीन लई ते खाना पकॉन लई भी पाने नी मिलदा तेस माहराणी नू देखो ये उदी हालत बड़ी माड़ी जी ओधी माने उदे मुड़े ते हाथ रख्या सी ते के ते उन नस ना जाए मुड़े दी माने दूजी आउरत नू किया जे तेरे बच्चे आंदे सिरांच जूआ पैन उन्हादे गोड़े आं ते कालक मली होन ते तनू खुशी है ता ये दा ये मतलब नहीं कि हर कोई तेरे वर गई है दूजी ओरत ने सकती नल टूटी फड़ी सी चिल आई तू तह यहों कर दिया जबे तू बड़ी साफ सुत्री बंबनी है तू तह अपना सारा गंद गड़ी चे खिलार दी रहनी है मैं की कर सकती है मेरी दुकान दारा ना लेनी नेड़ता नहीं कि मैंनु प्लास्टिक देख उड़ादान मुफत मुफत देदन दूजी और अच्छी की पत्तमीज तू कहना की चानी है मैं सिर्फ यह कहना चानी है कि मैं जान दी है कि जदो तेरे कारवाड़ा हर रोज केले वेच्छन जान दा है तो ओधी पिछों की मेरा मुँ ना खुलवाई ते होन दूए और ता सांग पाड़ के उची उची चीक रेंगया सान पर टोकाट मेरे कारवाड़ा होना और तान दे मगरता नहीं जान दा मैंनु यह तेरे कारवाड़े बारे बहुत कुछ बताए एसली अपना गंदा मुँ बंद राख मुंड का ते सुकर रेया साबन उनु होरवी तांग कारे सान पर उदी माने उनु सकती नलमोटे तो फड़े आया सी ते दुजी आरत ने टूटी फड़े सी पेड़ ची खड़े कुछ बच्चे होते हास रेया सान ओना वल चाक रेया सी उस दिन बाद विच गलीच होरवी लड़ा काफी राहत महसूस keeperती उन्हें फक्के होई ने दर्वाजा खड़काया कोई ज्वाब ना आया उन्हें दूजी वार ज्यादा जो क्ड़काया चुप राम चान ने दर्वाजा हलका जे तक किया जदो अंदर कोई न बोले अउन्हें रता को हिम्मत कारके दर्वाजा खोल देता पहला उन्हें सोचे अंदर कोई नहीं सी फिर उन्हें कमलानों बैठी देख लिया वो कमरे देक कोने चे सिर चुका के चुक चुपीती बैठी सी वो दे हाथ चे राम दियो अद्धी परी बोतल फड़ी सी जेड़ी गुसे नाल करों बार जांदे राम बार जांदे होई चंदर पिछे छाड़ गया सी राम चाननू बड़ा जीब लाग रिया सी कोई आरत अपने हाथ बोतल फड़ी बैठी है वो हड़ी हड़ी उस वालवदिया उन्हें कोई गल कहान ले मूंग खोलिया पर रुग गया उन्हों पाबी कहना बेवकुफी वाले गल लगी पाबियां ता उस शानदार आरता हुं दिया है जेड़ियां तो अनू चाप लौन नाल सामने कांदनू देख रही सि वेनू के में संबोधन करे फिर उन्हें देख्या उन्हें अपने आपनों भी संबाड़या नहीं हुए उधी अंगलनां थी हंजुआं दे निशान सान चेरा चिपके आ सी उन्हें मैसूस किता उन्हें खुशी नाल नहीं पीती हुई तो दे साधी अवाज भी सुन सकदा सी, उन्हें फेर उन्हों हलके जे हलाया, उन्हों ओ दिन चेते आया, जैसे नोदी हाजरी च चंदर ने उन्हों कुटे आ सी, तो कोने च टैटे री हो गई सी, येदे नाले उन्हों दे मान अंदर अपने आप प्रती गिलानी दी पावना भी पैदा हुई, ये द्रिश अक्सर ये उन्हों परेशान करदा रहन्दा सी, पर उस सदा ये न्हों अपने मान दियां खाईयाच तक देन्दा सी, फिर भी पच्तावी दी खलकी जी पावना लगातार कायम रहन्दी सी, जिस बारे उन्हें कदे अपने आपको उल्वी प बड़ा अजीब जया लाग रहा सी, जी होने ही चंदर आ जाये थे उन्हों इस तरहां बैठे आ वेखे, उन्हों की सोचेगा, पर कमला दे चे रहे थे आई कुछ, पर बावाने उन्हों रोकी रख्या, उन्हों चुप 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 उत्थे बठा रहा, मिंट लंग दे इक कमरे दे विच अजीब जी चुप चायी सी, कमरा होर गर्म हो रहा सी, रामचंद मुड़के नल पे जया प्या सी, पर फेर वी उत्थे बठा रहा, उस सिर्फ इन्हों इन्हों जान दा सी, क्योंनों हाले जाना नी चाही था, क्योंके उधी एथे लोडे, उधी अंदर खौफ उबर रहा सी, उन्हा जा सकदा सी, ना रहा सकदा सी, फिर वी उब ठा रहा, कार अंदर ले मकबरे वरगे मुहालने रामचंद नुवी जकड लेा सी, बार दी गली दे रोले रप्पे नालों, जा बार दी शेर दे रुजेवे नालों, किते अलाग दिखाई सार सी, राम चंदा मान बिलकुल खाली हो गया, उदा स्रीर तान गया, उडीक दा रहा, कुछ समय बाद थोड़ा जाही ली थे, उदे स्रीर दी कोई हड़ी चटकी, राम चंद जो तो फेर बोले आता हूं, अपने होसले थे हैरानी होई, मैंनों दास के की गड़ बड़ है, खबरे में तेरी कुछ मदद कार सका, जो तो बोल रहा सी, तो उदो यो ही आस करदा सी, कि उचुपते लाश वर्गी बनी रहेगी, ताकि उचुछ समय बाद अपनी साफ, शफाफ, जिन्दगी नाली उथो खिसक सके, पर जियों ही उन्ने शबद अपने मुऊं कड़े और तुरंती जियोंद्य वर्गी हो गई, फिर उन्हें हुंगारा परिया, उन्हें हुली हुली अपनी तौन कुमाई, अपने स्री नुकुमाई बेना रामचंद वल देख्या, उदी आखां कालिया ऐसी, यां सुरंगा वर्गीया संजना दा दूज्या सेरा नहीं सी, रामच अरत दे ठोड़ी ते सुक्की होई उल्टी दे निशान सन, उन्हें एक सस्ती जी बेंगणी रंग दी नायलन दी साड़ी पाई सी, जिस्ते वड़ेवडे स्वैद रंग दे फोल सन, पलू हलका जया बदरंग होया पया सी, रामचान ने देख्या बलाउस दे भी सुकी दे सन, उन्हें खबीकूनी दे अंदर एक बहुत लंबा पुराणा जखम दा निशान से, आखर कारों बोली थे पता ने कितों कुछ शबद निकले, इना शबदा नू बोलन ली अपना मूं खोले बिना उसके मदद, फिर रामचान ने देख्या ओदे मूं दे दोहां कोने आते जखमा दे निशान से, जिमें कटे गए हो, इकाट उपर नू लगे साने, इस तरह उदे बुल किसे पूत दी मुस्कराट वरगे दिखाई दे से, फिर उदी या मरीय लखा रामचंदरवल, रामचंद वाला अगवरों दी आ हुई यां, देखन लगे, उन्हें अपन अंदर डर गया से, उदा जी करदा से, उठे ते पाच जाए, पर उजया कर ना सक्या, उन्हें लगा उदे अंदर अपना सरीर दाइक भी अंगहला उण जोगी, ताकत नहीं बचे, कोले वरगी आखांजडियां के दो खाली मूरियां ही सान, इन्हें थाई बननी रख्या, उठे डरी होई चुप विच, उस वल देखता रहा, उन्हें अपने पार नू संबाडन ले, खात दी तली फर्षते टकाई होई से, अपने दंदा नू क्रीच दी होई, उफेर बोली, तू की कर सकेंगा, दस तू की कर सकता है, उधी अवाज चिक मी होगी बोली, तू की कर सकता है, उन्हें रामचंद सच मुची देल गया, उन्हें समय नीसी आउंदी के स्थिती दा सामना के में करे, उधी नबस तेज होगी, उठके पाज क्यों नी जान्दा, उस वरत तों ते दियां खादे खौफ ना, काले पांतों पाज जावे, उस अजीब ते गंदी बद नाल लगी बैठी सी, उन्हें देख दे हुए रामचंद ने मैसूस किता हुए कैसा जानवर सी जड़ा मरनी वाला सी, पागल पांदी हाथ तक कमबदी अवाज, ते मूच ओंदी शराव दी बदभू नालो ने किया, तू मेरी मदद करना चोना है, तू जानना चोना है कि और मेरे नाल की किता, तेनू पते, तेनू की लगदा है, और मेरे नाल बलतकारी किता, फिर मैंनू जान देता, एद्धर देख अजिया कैंदे उन्हे अपने पट्टांवाले शारा किता, रामचंद ने उत्सुपता नलो दे पट्टांवाल देख एख फिर होली ऋडी कदी कलपना भी ने सी की थी, उन्हें देखिया उदे पट्टा तो हेठा, उदे बैंगनी साड़ी दे बहुत ते सफैद रंग दे फुल, उन सफैद नहीं सान, उन लाल रंग दे हो गए सान, इना ते खून दे तब बे लगए सान, उस वारत दे शबद, उदी आखां ते ला उन्हें ता लाठी दी वर्तों कीती, क्योंके मैं उदे टेड़ चला तमारी सी, इस शबद केंदी कमला दे चेरे ते हलकी जी, संतोख दी मुस्कुराट आई, राम जंद बहुत दैशत विच सी, कमला दे शबदों दे कन्ना चीड़े अमंग तस दे जा रहे सी, तो दे दि सिस्क रही सी, लठी नाल, उन्हें दोहराया, फिर बोतल चुके अपने मूनू लाई ते पेन लगी, फिर राम चंद ने अपने हाथनू लगे, गिल्ले पन्नू मैसूस कीता, इह हाथ अजे भी फर्षते टिके आसी, ओ इंच पर नही लेया, उन्हें ता अखां तक भी ना चपका या, दैश्चत, कि ओधी साड़ी ते लगे खून दे ता बेपुराने सा, कि ओस ते अजे भी खून वह रहा सी, ओधे ना नेडे बैठा सी, ओधे आले द्वाले खून दा चपड लगा सी, जड़ा उन्हें देख्या तक नहीं सी, कि ओधे खून नाली, ओधा हाथ दारो रहा सी, ओधे खौफ नल काम बुठे, उस कोड हून कोई एक सोर विचार नहीं सी रह गया, उन्हें हलका जया मैसूस किता, ओधा चेरा भी गिल्ला सी, ज़रूरी ओ रो रहा सी, फिर उन्हें होली होली अपने हाथ वाल देख्या, ओधिया उंगला विच्चों खोन नई सी देता, ओधा हाथ ही सफैद दिखाई दे रहा सी, उन्हें अपना हाथ चुक्या अपने सामने कीता, ए राम सी, जड़ी कमला दी हत्थांच पड़ी हुई बोतल चो डुल गई सी, राम चान ने दो में पासिया तो अपने हाथ नों देख्या, सिर्फ राम सी, खून आई सी, वो हाले भी चीक रही सी, तु मेरी मदद करना चाना है, राम चान ने देख्या, उन्हों खुद भी उची उची रो रहा सी, हौके पार रहा सी, उके सितना उठके खड़ा होया, बारनों पजया, उपेडियां गडियां विच्छों दिया, नी तेजी नालपा जद गया कि आघरकार अपने छोटे जय पर सुरफ्ख्यत कमरेच पहुंच गया, तनवाद, चल्दा